हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल Learning Cafe में। आज के वीडियो में BPSC doctor Rajnish Kumar sir का सेट 11 को शुरू करेंगे। सेट 10 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास ये Practice Set है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेट का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आप हमारे साथ Practice Set लगाइए। तो चलिए सेट इलेवन को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वैश्विक स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में भारत किस स्थान पर है? भारत बीसवां स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2020 से 21 में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आधार वर्ष 2011 से 12 में इनमें से किस क्षेत्र में सर्वाधिक गिरावट देखी गई? पूंजीगत वस्तुएं में। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, पूंजीगत वस्तुएं में। दोस्तों आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का, फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट कीजिएगा 150 में से आपका स्कोर कितना रहा। अगला क्वेश्चन, अप्रैल 2020 की तुलना में अप्रैल 2021 में भारत में पण्य वस्तु निर्यातों में वृद्धि दर्ज की गई, कितना प्रतिशत? प्लस एक सौ पंचानवे पॉइंट सात दो प्रतिशत। वित्तीय वर्ष 2020 से 21 में प्रचलित कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर अंतिम अनुमानों के अनुसार कितना है? माइनस तीन पॉइंट जीरो प्रतिशत। आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड ने मई 2021 की बैठक में वर्ष 2020 से 21 में भारत सरकार के लाभांश के रूप में कितना अधि कितना अधिशेष हस्तांतरण करने का निर्णय लिया? निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपया, ऑप्शन ए हो जाएगा। भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है, किस चीज़ पर आधारित है? मिश्रित अर्थव्यवस्था पर, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो अलग-अलग मार्केट एवं आर्थिक योजनाओं का मिश्रण है। यह एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें सार्वजनिक स्वामित्व तथा निजी स्वामित्व का मिश्रण होता है। जीवन बीमा निगम एक उदाहरण है, ये किस बैंक का उदाहरण है? निवेश बैंक का। भारत में अधिकांश व्यक्ति बेकार है, कृषि में। भारत सरकार द्वारा समुदाय विकास योजनाओं की शुरुआत किया गया दो अक्टूबर दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। दुर्लभ मुद्रा का आशय उस मुद्रा से है विकसित देशों का है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। दुर्लभ मुद्रा का आशय उस मुद्रा से है जो विकसित देशों का है, ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सकल राष्ट्रीय उत्पादन में सबसे अधिक योगदान करता है? तृतीयक क्षेत्र।
बैंकों द्वारा लाए गए निम्नलिखित में से किस भुगतान उपाय को प्लास्टिक मुद्रा कहा जाता है? क्रेडिट कार्ड, ऑप्शन बी हो जाएगा क्रेडिट कार्ड को। सापेक्ष निर्धनता का अर्थ क्या है? आर्थिक असमानताएं, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी हो जाएगा। सापेक्ष निर्धनता का अर्थ आर्थिक असमानताएं हैं। मौर्य काल में संस्था संबंधित थी, ये किस चीज़ से संबंधित थी? गुप्तचर से। पुहारपत्तम कावेरी पत्तनम का निर्माण करवाया, किसने करवाया? कारिकाल ने करवाया, ऑप्शन ए हो जाएगा। कारिकाल ने कावेरी नदी के तट पर पुहारपत्तनम कावेरी पत्तनम का निर्माण करवाया। दक्षिणी प्रायद्वीप में सबसे पहले पतिनी या कन्नानी पूजा आरंभ करवाया, किसने करवाया? सेन गुटवन ने करवाया। हर्षवर्धन ने किसे अपना राजधानी बनाया? हर्षवर्धन ने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया, ऑप्शन सी हो जाएगा कन्नौज। अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता का सबसे बड़ा कारण किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी थी। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी। ब्रह्मा समाज की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में किया था, ऑप्शन बी हो जाएगा। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब की? अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? स्वामी विवेकानंद। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? पेशवा बाजीराव द्वितीय। निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया? Warren Hastings, option C right answer हो जाएगा। वॉरेन हेस्टिंग ने द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया और लागू किया था रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, और सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग ने समाप्त कर दिया। शेर ए पंजाब के नाम से इनमें से कौन मशहूर थे? शेर ए पंजाब के रूप में लाला लाजपत राय जो है प्रसिद्ध थे, ऑप्शन सी हो जाएगा लाला लाजपत राय। निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था?
तीसरा गोलमेज सम्मेलन, ऑप्शन सी होगा। 17 नवंबर से 24 नवंबर 1932 को तीसरा गोलमेज सम्मेलन संपन्न हुआ। कांग्रेस ने इसका बहिष्कार किया। अभिनव भारत से कौन संबंधित है? B D Savarkar, option A होगा। अभिनव भारत समिति या यंग इंडिया सोसाइटी 1904 ईस्वी में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित हुआ था। अजात शत्रु के वंश का नाम क्या था? अजात शत्रु जो है ये हर्यक वंश से संबंधित था। ऑप्शन बी हो जाएगा हर्यक वंश। तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? पाटलिपुत्र में, ऑप्शन डी होगा। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र के अशोकाराम विहार में मोगलीपुत्तिस की अध्यक्षता में हुआ था। इस संगीति इस संगीति में कुछ कठोर नियम बनाए गए तथा अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? गुलाम वंश का प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव था। ऑप्शन बी हो जाएगा रामचंद्र देव। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा पर कर समाप्त कर दिया था? अकबर ने। अकबर ने पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल शफा क्या था? फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल शफा एक खैराती अस्पताल था। ऑप्शन बी हो जाएगा एक खैराती अस्पताल। अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? जमींदारों के साथ। अस्थायी बंदोबस्त को सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बम्बई में किया था। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आत्माराम पांडुरंग। भारतीय राजकुमारों की शिक्षा और प्रशिक्षण के लिए किसने कॉलेज खुलवाया था? लॉर्ड मेयो ने। धर्मत का युद्ध निम्न में से किसके बीच लड़ा गया था? धर्मत का युद्ध सोलह सौ अंठावन ईस्वी में औरंगजेब ने दारा शिकोह की शाही सेना को पराजित किया। विजय के उपलक्ष्य में औरंगजेब ने फतेहाबाद नामक शहर की स्थापना की। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच हुआ था। गैलीलियो द्वारा सात छल्लों की खोज किस ग्रह पर किया गया? शनि ग्रह पर। ऑप्शन बी होगा, शनि ग्रह पर गैलीलियो द्वारा सात छल्लों की खोज की गई।
उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा होती है तमिलनाडु में। निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? भुवन पहाड़िया, ऑप्शन ए हो जाएगा। भुवन पहाड़िया जो है ये असम में स्थित है। वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित है, ऑप्शन में जो दिया गया है ऑप्शन के अनुसार सबसे ऊंचा दर्रा जो है नाथुला दर्रा है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन भारत का सबसे ऊंचा दर्रा काराकोरम है। करेवास मृत्तिका जो जाफरान केसर का एक स्थानीय प्रकार के उत्पादन के लिए उपयोगी है पाई जाती है, ये कहाँ पर पाई जाती है? कश्मीर हिमालय में। निम्न में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश है? हंगरी। निम्न में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? प्रश्न के जो अनुसार है क्षेत्रफल में सबसे बड़ा बोर्नियो है। ऑप्शन के हिसाब से चार ऑप्शन है, इसमें सबसे बड़ा बोर्नियो है, लेकिन हकीकत में जो है बोर्नियो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है। ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा है और दूसरा जो है न्यू गिनी विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है और बोर्नियो तीसरा है, लेकिन ऑप्शन के अनुसार बोर्नियो पहला है। निम्न में से किस क्षेत्र में भूमध्यसागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है? पंपास में। वह देश जो विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है? चीन, ऑप्शन बी होगा। चीन विश्व का सबसे बड़ा सिल्क उत्पादक देश है। इसके बाद भारत विश्व में सबसे बड़ा सिल्क उत्पादक देश है। संयुक्त राष्ट्र की वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2015 के अनुसार वर्तमान में विश्व की जनसंख्या कितनी है? 7.3 अरब। विश्व की कितनी प्रतिशत आबादी भारत में निवास करती है? 17.5 प्रतिशत। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का कुल जनसंख्या कितना है? वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की कुल आबादी 121.08 करोड़ है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, 121.08 करोड़। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर कितना प्रतिशत है? 17.7 प्रतिशत। इसके बाद मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है तो इसको आप आराम से बैठ के सॉल्व कीजिए। जो इसका राइट आंसर है वो मैं बता दे रहा हूँ। दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से क्रमशः 30% तथा 37% कम है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत कम है? 10%। एक व्यक्ति 10 रुपया में 11 पुस्तकें खरीदता है एवं 11 रुपया में 10 पुस्तकें बेचता है, उसका लाभ प्रतिशत निम्न में से चुने। 21 होगा लाभ प्रतिशत।
एक व्यापार में ए छिहत्तर हजार रुपये का निवेश करता है, कुछ माह पश्चात उससे बी संतावन हजार रुपये के साथ जुड़ता है। वर्ष के अंत में कुल लाभ को दो रेशियो एक के अनुपात में बांटा जाता है। बी कितने माह के उपरांत जुड़ा? चार माह, ऑप्शन बी हो जाएगा चार। Next question, two plus root under three by two minus root under three plus two minus root under three by two plus root under three plus root under three plus one by root under three minus one का मान कितना होगा? सोलह प्लस रूट थ्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बीस परिणामों का औसत पच्चीस और पच्चीस परिणामों का औसत बीस हो तो दोनों परिणामों को मिलाने पर नए औसत का मान ज्ञात करें। बाईस पॉइंट दो होगा। माना function of x equal to a x to the power सात plus b x cube plus c x minus सात माइनस पाँच, जहाँ ए बी सी नियत है। यदि फंक्शन ऑफ माइनस सात बराबर सात हो तो फंक्शन ऑफ सात बराबर क्या होगा? माइनस सत्रह होगा। रीता की शादी छः वर्ष पूर्व हुई थी। आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र का एक बाई वन पूर्णांक वन बाई फोर गुना है। यदि उसके पुत्र की उम्र उसकी उम्र की वन बाई टेन गुनी है तो उसके पुत्र की उम्र क्या है? तीन वर्ष। एक ठोस तांबे के गोले का व्यास छः सेंटीमीटर है, उसे कूटकर एक तार जिसका व्यास जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर है एक रूप में एक रूप में ढाला गया है। तार की लंबाई कितनी है? छत्तीस मीटर है। तीन घंटियाँ एक साथ प्रातः ग्यारह बजे बजती है। वे क्रमशः बीस मिनट, तीस मिनट और चालीस मिनट के नियति नियमित अंतराल पर बजती है। निम्न समय पर पुनः वे तीनों एक साथ कब बजेगी? एक बजे दिन में। एक व्यक्ति बीस रुपया मूल्य के शेयर नौ प्रतिशत लाभांश अदा करके खरीदता है। वह अपने धन पर बारह प्रतिशत ब्याज चाहता है। प्रति शेयर का बाजार भाव क्या है? पंद्रह रुपया, ऑप्शन बी हो जाएगा पंद्रह रुपया। नाइट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है? फिटकिरी, ऑप्शन बी होगा। नाइट्रिक अम्ल का इस्तेमाल विस्फोटक पदार्थ, औषधियों, औषधियाँ, उर्वरक, अम्लराज बनाने और फोटोग्राफी में होता है। ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है? सारेल का वृक्ष, ऑप्शन ए होगा सारेल का वृक्ष। ऑक्जेलिक अम्ल का इस्तेमाल कपड़ों की छपाई एवं रंगाई, फोटोग्राफी एवं विरंजक के रूप में होता है। फॉर्मिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत क्या है?
लाल चींटियां तथा बिच्छू। फॉर्मिक एसिड का जो उपयोग है जीवाणु नाशक के रूप में, फलों के संरक्षित रखने में, चमड़ा व्यवसाय तथा रबर के स्कंदन में होता है। हैजे के टीके का आविष्कार किया था, किसने किया था? रॉबर्ट कोच ने किया था। चेचक के टीका की खोज किसने की? चेचक विश्व की प्रथम बीमारी थी जिसके टीके की खोज हुई उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। प्रसिद्ध चिकित्सक एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया। ऑप्शन सी हो जाएगा एडवर्ड जेनर। पोलियो का टीका का आविष्कार किसने किया? जोनास साल्क। पीने वाली पोलियो वैक्सीन की खोज किसने की? हिलेरी क्रो हिलेरी कोप्रोत्स्की। स्टील में कितना कार्बन होता है? जीरो पॉइंट एक से दो प्रतिशत। स्तनधारियों में श्वसन किसके द्वारा होता है? फुफ्फुस फेफड़ा के द्वारा होता है। ऑप्शन ए हो जाएगा। मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रित करता है? फेफड़ा। ऑप्शन डी हो जाएगा फेफड़ा। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इन फलीदार पौधों में से कौन पेट्रो पेट्रोपादप भी है? करंज। कैफीन उपस्थित रहता है। कैफीन जो है ये किस में उपस्थित रहता है? तो चाय में भी रहता है, कॉफ़ी में भी रहता है, मृदु पेय, ऊर्जा पेय पदार्थों में कैफीन जो है पाई जाती है। कैफीन चाय और कॉफ़ी दोनों में पाई जाती है, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता? हाइड्रोजन में। एंगस्ट्रॉम इकाई है, ये किस चीज़ का इकाई है? तरंगदैर्ध्य का। आवृत्ति को नापा जाता है, आवृत्ति को जो है हर्ट्ज में नापा जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा, हर्ट्ज में नापा जाता है। ट्राइग्लिसराइड क्या है? ट्राइग्लिसराइड्स हमारे शरीर में मौजूद एक प्रकार का वसा होता है। ट्राइग्लिसराइड के उच्च स्तर से हृदय रोग का खतरा बढ़ जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा, वसा है। इनमें से कौन सा रोग जीवाणुओं से उत्पन्न होता है? तपेदिक। टिटेनस रोग किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? लग्जा के नाम से जाना जाता है। स्थानीय वनस्पति का संग्रह क्या कहलाता है?
हर्बेरियन, ऑप्शन बी हो जाएगा। हर्बेरियन स्थानीय वनस्पति का संग्रह कहलाता है। निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? मेढक। पोलियो किसके कारण होता है? पोलियो एक संक्रामक रोग है जो कि पोलियो मेलाइट्स विषाणु द्वारा होता है। ऑप्शन बी हो जाएगा विषाणु के कारण। पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग क्या होगा? परागकोश। जल निकायों का गजेटियर के रूप में एटलस जारी करने वाला बिहार बनेगा विश्व में विश्व में द्वितीय बनेगा। ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत अपने जल निकायों का एटलस तैयार करने वाला अमेरिका के बाद दुनिया का दूसरा देश है। यह कार्य देश में केवल बिहार सरकार द्वारा किया जा रहा है। स्वर्गीय शैबाल गुप्ता का संबंध था अर्थव्यवस्था से। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अनुसार महिला पुलिस भागीदारी के मामले में बिहार का देश में स्थान है, प्रथम स्थान है। शहरी शासन सूचकांक 2020 में बिहार का रैंक है दसवां रैंक। बिहार के प्रमोद भगत ने 4 सितंबर 2021 को फाइनल में किसे हराकर टोक्यो पैरालंपिक में बैडमिंटन में गोल्ड जीता है? डेनियल बेथेल को। नवंबर 2020 में बिहार का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक था एक सौ बासठ दशमलव चार प्रतिशत। बिहार का सबसे अधिक और सबसे कम प्रति व्यक्ति सकल जिला उत्पाद का अंतर या विषमता क्या है? पंचानवे हजार पैंतीस रुपया। सितंबर 2020 तक बिहार में कुल कितने राष्ट्रीय उच्च पथ थे? सितंबर 2020 तक बिहार में कुल अंठावन राष्ट्रीय उच्च पथ हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा अंठावन। सड़क दुर्घटना के मामले में वर्ष 2019 में देश में बिहार का स्थान है, बिहार का स्थान पंद्रहवा है। भारत राज्य वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार बिहार का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल किस जिले की है? कैमूर जिले की। कैमूर सीरीज शैल समूह का कल्प है विंध्यक्रम। बिहार राज्य का क्षेत्रफल है, बिहार राज्य का क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अगर इसे हेक्टेयर में नापा जाए तो चौरानवे पॉइंट एक छः लाख हेक्टेयर होगा। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व क्या है? ग्यारह सौ छः।
बख्तियार खिलजी के आक्रमण के समय कर्नाट कर्नाट राज्य पर किसका शासन था? नरसिंह देव का। किस विद्वान ने चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद के बारे में कहा है कि इसकी शान शौकत का मुकाबला न तो सूसा और न ही एक बेतना कर सकते हैं? एरियन ने। बिहार को मुगल साम्राज्य के प्रांत का दर्जा कब दिया गया? 1580 ईस्वी में। पटना में स्थित गोलघर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? लॉर्ड कार्नवालिस के समय में, ऑप्शन डी हो जाएगा। पटना में स्थित गोलघर का निर्माण कार्नवालिस के गवर्नर जनरल काल में जॉन गायस्टीन ने अनाज भंडारण के लिए करवाया था। इसका निर्माण 20 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को आरंभ हुआ और 20 जुलाई सत्रह सौ छियासी को कंप्लीट हुआ, संपन्न हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के लिए लगान परिषद यानी रिवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन हुआ, कब हुआ? 1770 ईस्वी में। इस लगान परिषद का अध्यक्ष जेम्स अलेक्जेंडर थे। बक्सर का युद्ध कब हुआ? बक्सर का युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को, 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया। बक्सर का युद्ध जो है मीर कासिम बंगाल के नवाब और शुजाउद्दौला अवध तथा शाह आलम द्वितीय मुगल बादशाह था, तीनों की सम्मिलित सेना को अंग्रेजों ने इकट्ठे हराया। इसमें जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता अमर सिंह को गिरफ्तार किसने किया था? महाराजा जंग बहादुर। पृथक निर्वाचन प्रणाली को किस बिहारी ने असीमित दुष्टतापूर्ण योजना कहकर आलोचना की थी? हसन इमाम, ऑप्शन ए हो जाएगा हसन इमाम। दोस्तों Rukmini प्रकाशन का बीपीएससी के लिए न्यू Practice Set आया है, वो चैनल पर स्टार्ट कर दिया गया है। और मार्क्समैन का भी बीपीएससी का मार्क्समैन न्यू Practice Set आया है, वो भी चैनल पर स्टार्ट कर दिया गया है। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। Next question, lieutenant governor Edward Baker ने पटना नीलहो का सम्मेलन बुलाया, कब बुलाया, कितना ईस्वी में? उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ से दस ईस्वी में। बिहार छात्र सम्मेलन का चौबीसवां सम्मेलन सत्रह से अठारह अक्टूबर 1931 को कहाँ हुआ था?
आरा में हुआ था। Man of the man of blood and iron किसे कहा जाता है? बिस्मार्क को कहा जाता है। भारत रत्न की शुरुआत कब हुई थी? भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। ऑप्शन ए हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना 1946 ईस्वी में हुई। इसका मुख्यालय हेग, नीदरलैंड में है। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ये 26 नवंबर को मनाया जाता है। विजय घाट किसकी समाधि स्थल है? विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम है। ऑप्शन बी हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। भारतीय खगोल संस्थान स्थित है। भारतीय खगोल संस्थान कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में स्थित है। ऑप्शन बी हो जाएगा बेंगलुरु में। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुई थी, संगीत नाटक अकादमी के एक घटक के रूप में। तिरंगा के तीन पट्टियों में एक केसरिया प्रतीक है। ये किस चीज़ का प्रतीक है? शांति का प्रतीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा। तिरंगा के तीन पट्टियों में केसरिया शक्ति का, केसरिया जो है ये शक्ति का प्रतीक है, सफ़ेद शांति का प्रतीक है और हरा जो है वो समृद्धि का प्रतीक है। इनमें से कौन सा विधेयक राष्ट्रपति की अनुमति के पश्चात ही लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है? नवीन प्रांत के सृजन का विधेयक। उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश की आयु के बारे में उत्पन्न किसी प्रश्न का विनिश्चय कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राष्ट्रपति करता है। भारतीय संविधान में संघ की न्यायपालिका शक्ति निहित है। अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित और वह इसका प्रयोग इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। ऑप्शन डी हो जाएगा राष्ट्रपति में। भारत में संविधान के अनुच्छेद 312 के तहत निर्मित अखिल भारतीय सेवाएं कौन सी हैं? भारत प्रशासनिक सेवा, भारत पुलिस सेवा, भारत वन सेवा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान में संशोधन किए जाने की प्रक्रिया बताता है। बताइए संविधान संशोधन इनमें से किस प्रकार किया जा सकता है? पहला देखिए, संसद के साधारण बहुमत से भी किया जा सकता है, पहला सही है। संसद के विशेष बहुमत से, ये भी सही है। संसद के विशेष बहुमत तथा राज्यों के अनुसमर्थन से भी किया जा सकता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उपर्युक्त सभी प्रकारों से।
लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व के आधार पर राज्यों का सही क्रम कौन सा है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? तो अनुच्छेद 112 29 ये है, अनुच्छेद 146 3 ये भी है, अनुच्छेद 148 6 ये भी है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। भारत के केंद्रीय स्तर पर लेखांकन तथा लेखा परीक्षण निम्नलिखित के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो ये जो है नियंत्रक एवं लेखा महापरीक्षक के अंतर्गत आता है। लेखा परीक्षक का मुख्य उद्देश्य किसके व्यय पर नियंत्रण करना होता है? कार्यपालिका के। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कार्यपालिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपाल में 13 जुलाई 2021 को किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? शेर बहादुर देउबा को। भारत में 13वीं शताब्दी में निर्मित किस शिव मंदिर को जुलाई 2021 में विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित किया है? सम्मिलित किया गया? रामप्पा का रुद्रेश्वर मंदिर। किस सैंधव स्थल को जुलाई 2021 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया? धौलावीरा को। ऑप्शन ए होगा, धौलावीरा सैंधव स्थल को भी विश्व धरोहर की सूची में सम्मिलित की गई है। आवास एवं शहरी मामले मंत्रालय द्वारा जारी रैंकिंग के तहत स्मार्ट सिटी मिशन के क्रियान्वयन में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? उत्तर प्रदेश को। संयुक्त राष्ट्र के मानवीय मामलों की एजेंसी के प्रमुख कौन बने हैं? Martin Griffiths. Bharat petroleum corporation limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? अरुण कुमार सिंह। हाल ही में किस भारतीय मूल की महिला ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 जीता है? शकुंतला हरक सिंह। ऑप्शन सी हो जाएगा, शकुंतला हरक सिंह। भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? पुणे में स्थापित किया गया है। शेख जायद बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? ताहिरा कुतुबुद्दीन। ऑप्शन बी होगा, डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन अबू धाबी की शेख जायद बुकर पुरस्कार 2021 जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी है। हाल ही में डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य कौन बना है? पहला राज्य जो है असम है।
8 मई 2021 को वर्चुअल रूप से आयोजित भारत यूरोपियन के नेताओं की बैठक की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई? पुर्तगाल के द्वारा। ऑप्शन डी होगा पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 से 12 मई को वर्चुअल रूप से आयोजित पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की? भारत ने। हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को क्या नाम दिया गया है? A seventy four, A seventy six, option C हो जाएगा ए सेवेंटी सिक्स। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अस्पताल में बेड की ऑनलाइन बुकिंग के लिए अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया है? झारखंड सरकार। हाल ही में अमेजन के नए सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? एंडी जेसी को। हाल ही में कौन भारतीय मूल की छात्रा ऑक्सफोर्ड छात्र संघ की अध्यक्ष बनी है? अनवी भूटानी। हाल ही में किसने मोनाको ग्रांड प्रिक्स 2021 रेस जीता है? मैक्स वर्स्टेप्पन। हाल ही में किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को basket basketball hall of fame में शामिल किया गया? कोबे ब्रायंट को। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिट्टी के खिलौने को जीआई टैग देने की घोषणा की है? तमिलनाडु के मिट्टी के खिलौने को। भारत के किस महिला एथलीट ने वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में जुलाई 2021 में स्वर्ण पदक जीती? प्रिया मलिक। भारतीय मूल का वह अमेरिकन युवा टेनिस खिलाड़ी जिसने विंबलडन टेनिस ओपन प्रतियोगिता में जूनियर एकल खिताब जीता? समीर बनर्जी। हाल ही में लेबनान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? नजीब मिकाती। ऑप्शन बी होगा नजीब मिकाती। कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई। ऑप्शन बी होगा बसवराज बोम्मई। हाल ही में पेरू के नए राष्ट्रपति बने हैं Pedro Castillo. Cannes film festival 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? टाइटेन को। मई 2021 में यूरोप के सबसे लंबे पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज को किस देश ने लोगों के लिए खोल दिया है? पुर्तगाल।
भारत का प्रथम टायर पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? कोलकाता में। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, कोलकाता में। दोस्तों आज के वीडियो में rajnish Kumar सर का ग्यारहवां सेट कंप्लीट हो गया। यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।